स्टूडेंट्स, इससे पहले अपन क्या पढ़ चुके थे? स्कॉर्पियन का का क्या पढ़ चुके थे अपन? सर्कुलेटरी सर्कुलेटरी सिस्टम पढ़ चुके थे। सर्कुलेटरी सिस्टम में अपन ने क्या क्या देख लिया था कि इसके अंदर क्या होता है, हार्ट होता है, पेरिकार्डियम होता है, ठीक है, और इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर आर्टरीज होती हैं। क्या होती हैं? आर्टरीज होती हैं। क्या होती है? आर्टरीज होती है, जिसमें क्या थी, दो प्रकार की क्या थी इसके अंदर, इसके अंदर क्या थी, एंटेरियर एरोटा और पोस्टीरियर एरोटा। और अगला क्या था इसका अपना टॉपिक, सीनस। चौथा क्या आता है इसके अंदर, कोटर। क्या आता है? कोटर, ठीक है। देख लिया था, हार्ट था, हार्ट की कैसी स्ट्रक्चर थी उसके बारे में भी अपन पढ़ चुके थे, ठीक है। इसके बाद में अपन क्या देख रहे हैं, अगला जो अपना इसका टॉपिक पॉइंट था वो क्या था इसका, सीनस। क्या था? सीनस, ठीक है। क्या था इसका? सीनस। क्या था इसका? सीनस था, ठीक है। अगला जो पॉइंट देख रहे हैं वो अपन क्या देख रहे हैं, इसका कोटर कैसा होता है, ठीक है। अब देखिए, आपको पता है कि जो बिच्छू के अंदर, बिच्छू में परिसंचरण तंत्र खुले प्रकार का होता है। कैसा होता है? खुले प्रकार का होता है। परिसंचरण तंत्र कैसा होता है? खुले प्रकार का होता है। बिच्छू के अंदर परिसंचरण तंत्र कैसा होता है? खुले प्रकार का होता है। धमनियां शाखाओं में बंटकर शिराओं का निर्माण नहीं करती। धमनियां हैं, धमनियां शाखाओं में बंटकर बंटकर शिराओं का निर्माण नहीं करती, निर्माण नहीं करती। ये आप सभी को पता है, ठीक है। बात करिए अपन ने स्कॉर्पियन के सर्कुलेटरी सिस्टम की, जिसमें अपन ने तीन पढ़ चुके थे। अपन चौथा क्या ले रहे हैं, अपन बिच्छू के अंदर जो परिसंचरण तंत्र होता है वो खुले प्रकार का होता है। धमनियां शाखाओं में बंटकर किसका निर्माण नहीं कर रही हैं, शिराओं का निर्माण नहीं कर रही हैं, ठीक है। अब देखिए इसके अंदर क्या होता है, शिराओं का निर्माण नहीं होता है, बल्कि जो अंतिम जो शाखाएं हैं वो आंतरांगों के भीतर छोटी छोटी किसमें खुलती हैं, अवकोशिकाओं में खुलती हैं। किसमें खुलती हैं? अव अवकोशिकाओं में में खुलती है। कहाँ पर खुलती है? अवकोशिकाओं में खुलती है। ठीक है, शाखाओं बढ़कर सिराओं का निर्माण हो नहीं रहा है। ठीक है, अभी ये आगे चलकर किसमें है, किसमें खुलती है? अवकोशिकाओं में खुलती है। ठीक है, अवकोशिकाओं से रक्त किसमें एकत्रित होता है? रक्त कोटर में। इनसे रक्त किसमें चला जाएगा? रक्त कोटर में। किसमें चला जाएगा? रक्त कोटर के अंदर रक्त चला जाएगा। अवकोशिकाओं में ये खुलेंगे और अवकोशिकाएं क्या है, किसके अंदर खुलेंगी? जाकर के ब्लड को कहाँ पर एकत्रित करेंगी? रक्त कोटर के अंदर एकत्रित करेंगे। ठीक है, इसके शरीर में कितने प्रकार के, पांच प्रकार के क्या पाए जाते हैं? पांच प्रकार के रक्त कोटर पाए जाते हैं। रक्त कोटर पाए जाते हैं। कितने प्रकार के रक्त कोटर पाए जाते हैं? बिच्छू के अंदर पांच प्रकार के रक्त कोटर पाए जाते हैं। ठीक है, एक कोटर क्या है, इनमें से एक कोटर कहाँ पर पाया जाता है? हृदय आवरण के बाहर पाया जाता है। एक जो कोटर होता है वो कहाँ पर पाया जाता है? हृदय हृदयावरण के बाहर पाया जाता है, बाहर पाया जाता है। इसी कारण इसे इसे हृदय आवरण कोटर कहते हैं। क्या कहते हैं? हृदय आवरण कोटर कहते हैं। पांच कोटर थे टोटली। कितने कोटर थे? पांच कोटर थे। उन पांच कोटरों में से क्या है, एक कोटर कहाँ पर पाया जाता है? हृदय आवरण, हृदय आवरण के बाहर पाया जाता है। ठीक है, और इसी के ऊपर क्या है, एक पृष्ठ कोटर पाया जाता है। क्या पाया जाता है? पृष्ठ कोटर पाया जाता है। क्या पाया जाता है? पृष्ठ कोटर पाया जाता है। इसी के ऊपर, हृदयावरणी कोटर के ऊपर क्या पाया जाता है? एक पृष्ठ कोटर पाया जाता है। ठीक है, दो पार्श्व कोटर शरीर के पार्श्व में पाए जाते हैं। दो जो कोटर होते हैं, दो कोटर शरीर के पार्श्व में पाए जाते हैं। शरीर के कहाँ पर पाए जाते हैं? पार्श्व में पाए जाते हैं। दो कोटर कहाँ पर पाए जाते हैं? शरीर के पार्श्व में पाए जाते हैं। ठीक है, सबसे पहला क्या था, इसके अंदर पांच कोटर थे। एक हृदयावरणी, हृदयावरण के बाहर पाया जाता है, इसीलिए इसको हृदयावरणी कोटर कहा जाता है। ठीक है, और एक जो बड़ा अधर कोटर होता है वो कहाँ पर पाया जाता है? अधर सतह पर पाया जाता है। अधर सतह पर एक कोटर पाया जाता है।
अधर सतह पर कितने कोटर पाए जाते हैं? एक कोटर पाया जाता है। ठीक है, यहाँ से क्या है, ये यहाँ से अंध प्रवर्धों द्वारा शुद्ध होने के लिए रक्त, अब यहाँ से इस रक्त कोटर से रक्त फुफ्फुस में जाता है। कहाँ पर जाता है? फुफ्फुस में जाता है। ठीक है, रक्त कोटरों से रक्त किसमें जाएगा? फुफ्फुस में जाएगा। ठीक है, किसके लिए? फुफ्फुस कौन से थे इसके अंदर? पुस्त फेफड़े या बुक लंग्स जिन्हें अपन ने बोला था। ठीक है, बुक लंग्स अपन ने जिन्हें बोला था वहाँ पर जाता है। ठीक है, ये हो गया इसका क्या है, इसका सीनस। सीनस में देखते हैं अपन तो बिच्छू में परिसंचरण खुले प्रकार का होता है। कैसा होता है परिसंचरण जो तंत्र होता है वो कैसा होता है? खुले प्रकार का होता है। क्यों? क्योंकि धमनियां शाखाओं में बटकर सिराओं का निर्माण नहीं करती हैं, इसी वजह से क्या है ये किस कैसा परिसंचरण तंत्र पाया जाता है इसके अंदर? खुले प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है। ठीक है, अब ये यहाँ पर आगे आकर के किस में खुलती हैं? अवकोशिकाओं में खुलती हैं। ये अवकोशिकाएं किसके अंदर खुलती हैं? रक्त कोटर के अंदर खुलती हैं। रक्त कोटर कितने प्रकार के पाए जाते हैं इसके अंदर? पांच प्रकार के रक्त कोटर बिच्छू के अंदर पाए जाते हैं। कितने प्रकार के रक्त कोटर पाए जाते हैं? पांच प्रकार के रक्त कोटर इसके अंदर पाए जाते हैं। पृष्ठ कोटर पाया जाता है दो, दो इसके अंदर क्या होते हैं? पार्श्व कोटर पाए जाते हैं, एक अधर सतह पर पाया जाता है। और ठीक है, और इसके अंदर रक्त कोटर से रक्त किसके अंदर जाता है? पुस्तक फेफड़ों में जाता है। किसके लिए? शुद्ध होने के लिए। ठीक है, अगला जो पॉइंट आता है अपना वो क्या आता है? पांचवा, फुफ्फुसीय फुफ्फुसीय सिराएं। क्या आती हैं? फुफ्फुसीय सिराएं। अगला टॉपिक क्या आता है अपना? फुफ्फुसीय सिराएं। ठीक है, अगला जो अपना टॉपिक आता है इसके अंदर वो क्या आता है? फुफ्फुसीय सिराएं। पुस्तक फेफड़े से शुद्ध रक्त क्या है? एक फुफ्फुसीय सिरा द्वारा किसमें लाया जाता है? हृदयावरणी कोटर में लाया जाता है। प्रत्येक जो पुस्तक फेफड़े से, यानी कि पुस्तक फेफड़े से फेफड़े से पुस्तक फेफड़े से पुस्तक फेफड़े से पुस्तक फेफड़े से फुफ्फुसीय सिरा के द्वारा कहाँ पर लाया जाता है? पुस्तक फेफड़े से फुफ्फुसीय सिरा द्वारा द्वारा रक्त को रक्त कोटर में लाया जाता है, लाया जाता है। कहाँ पर लाया जाता है? रक्त कोटर के अंदर लाया जाता है। ठीक है, इस तरह बिच्छू में कितनी सिराएं पाई जाती हैं? चार फुफ्फुस सिराएं पाई जाती हैं। क्या कितनी पाई जाती हैं? चार फुफ्फुस सिराएं पाई जाती हैं। कितनी सिराएं पाई जाती हैं? चार फुफ्फुसीय सिराएं पाई जाती हैं। किसकी बात कर रहे हैं अपन? बिच्छू के, बिच्छू का जो परिसंचरण तंत्र है उसके अपन बात कर रहे हैं। ठीक है, कितनी फुफ्फुसीय सिराएं पाई जाती हैं इसके अंदर? चार फुफ्फुसीय सिराएं पाई जाती हैं। ठीक है, इनकी भित्ति भी क्या होती है? पतली होती है। भित्ति कैसी होती है इनकी? पतली होती है। ठीक है, अपन ने क्या देख लिया अभी तक? रक्त कोटर देख लिया, फिर इसके अंदर फुफ्फुस सिराएं देख ली, इससे पहले हृदय देखा था, हृदय आवरण भी देखा था। ठीक है, अब देखते हैं इसके अंदर इसके ब्लड की बात करते हैं। किसके? अपन स्कॉर्पियन के ब्लड की बात करते हैं कि इसका ब्लड कैसा होता है, रक्त। ठीक है, तो इसके रक्त की बात करते हैं तो सबसे पहला क्या आता है, इसका जो रक्त होता है वो कैसा होता है? रंगहीन। कैसा रक्त है? पहला पॉइंट क्या हो गया अपना? रंगहीन। यानी कि स्कॉर्पियन का जो ब्लड होता है वो कैसा होता है? रंगहीन होता है, कोई भी इसका कलर नहीं होता है। ठीक है, और इसके अंदर जो श्वसनी वर्णक पाया जाता है वो क्या पाया जाता है? हीमोसाइनिन। क्या पाया जाता है? हीमोसाइनिन। श्वसनी वर्णक कौन सा है इसके अंदर? हीमोसाइनिन। ठीक है, इसमें हीमो, हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता है, नहीं पाया जाता है।
बिच्छू के अंदर हिमो, हिमोसाइनिन पाया जाता है श्वसनी वर्णक, लेकिन हीमोग्लोबिन नहीं पाया जाता है। ठीक है बच्चों, इसके बाद में अगला जो पॉइंट आता है इसके अंदर क्या आता है, हीमोसाइनिन की जो आणविक संरचना होती है वो कैसी होती है, हीमोग्लोबिन की तरह ही इसकी क्या होती है, आणविक संरचना होती है। यानी कि हीमोग्लोबिन की और हीमोसाइनिन की जो आणविक संरचना होती है वो बराबर ही होती है, लेकिन फर्क क्या है, इसमें क्या है, लोह प्रोटीन के स्थान पे क्या पाई जाती है, तांबे का प्रोटीन पाया जाता है। इसमें क्या पाई जाती है, तांबा प्रोटीन पाई जाती है। संरचना दोनों की सेम है, लेकिन इसमें क्या है, लोहे के स्थान पे क्या पाया जाता है, तांबा पाया जाता है। ठीक है, अब देखिए ये हो गया इसका पूरा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है, क्या हो गया इसका पूरा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम। ठीक है, अब अपन देखते हैं इसका जो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम का मार्ग होगा कि ये कहाँ कहाँ से होकर इसका ब्लड इसके बॉडी के कौन कौन से हिस्सों के अंदर जाएगा, इसके बारे में अपन देखेंगे। ठीक है, एक बार फिर से रिवाइज कर दे रहा हूँ। कोटर की बात करी थी अपन ने, कोटर परिसं कोटर की बात करी तो बिच्छू में परिसंचरण तंत्र कैसा पाया जाता है, खुले प्रकार का पाया जाता है। कैसा पाया जाता है, खुले प्रकार का परिसंचरण तंत्र इसके अंदर पाया जाता है। ठीक है, अब खुले प्रकार का परिसंचरण तंत्र पाया जाता है तो धमनियां शाखाओं में बटकर शिराओं का निर्माण नहीं करती हैं, ये सीधी आकर के अवकोशिकाओं में खुलती है। ये अवकोशिकाएं किसके अंदर खुलती है, रक्त कोटरों के अंदर खुलती हैं। कोटर इसके अंदर कितने प्रकार के पाए जाते हैं, पांच प्रकार के पाए जाते हैं। ठीक है, हृदयावरण, हृदयावरण के बाहर क्या होता है, एक कोटर पाया जाता है जिसे हृदयावरणी कोटर कहते हैं। क्या कहते हैं अपन, हृदयावरणी कोटर कहते हैं। ठीक है, अगला जो पॉइंट था वो क्या था, अगला जो एक कोटर था वो क्या होता है, पृष्ठ कोटर के नाम से पाया जाता है, जो पृष्ठ सतह पर पाया जाता है। ठीक है, दो कोटर क्या है इसके अंदर कहाँ पर पाए जाते हैं, पार्श्व में, एक अधर में पाया जाता है। तो टोटली कितने कोटर हो गए इसके अंदर, पांच कोटर पाए जाते हैं। ठीक है, अब देखते हैं इसके परिसंचरण का मार्ग क्या है, इसके परिसंचरण का मार्ग। ठीक है, इसके परिसंचरण का परिसंचरण का मार्ग, ठीक है। तो सबसे पहला जो पॉइंट आता है, ठीक है, हृदय की बाहरी सतह से क्या होती है? बाहरी सतह से, बाहरी सतह से क्या है? देह भित्ति तथा लचीले स्नायु पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? जो अपन बात करने हैं स्कॉर्पियन, स्कॉर्पियन के जो हृदय की बाहरी सतह से क्या है, देह भित्ति तक अपन ने बात करी थी स्नायुओं की, क्या है वो स्नायु पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? लचीले स्नायु पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? लचीले स्नायु पाए जाते हैं, ठीक है। अब देखिए इनके संकुचन के कारण क्या है, हृदय की जो गुहा होगी वो क्या हो जाएगी? फैल जाएगी। इनके संकुचन से हृदय की गुहा फैल जाती है। इनके संकुचन से क्या होगा? हृदय की गुहा क्या हो जाएगी? फैल जाएगी, ठीक है। और क्या हो जाएगा? ओस्टिया क्या होंगे? अपन ने देखा था इसके अंदर क्या हो जाएंगे? ओस्टिया क्या हो जाएंगे? खुल जाएंगे। कल देखा था ना अपन ने, इसकी ओस्टिया क्या हो जाएंगी? खुल जाएंगे। इसके ओस्टिया क्या होंगे? खुल जाएंगे। देखो स्नायु है, स्नायु क्या होंगे? स्नायु जुड़े हुए थे पेरिकार्डियम से, अपन ने कल देखा था, ठीक है। इनके संकोचन से क्या है, हृदय की गुहा क्या हो जाएगी? फैल जाएगी, ठीक है। और ओस्टिया खुलने के कारण हृदयावरणी गुहा में क्या है, रक्त तेजी से हृदय गुहा में भर जाता है। हृदयावरणी गुहा थी, ओस्टिया खुले, ओस्टिया के माध्यम से फिर क्या होगा, ब्लड किसके अंदर आ जाएगा? इसके किसके अंदर आ जाएगा? हृदय गुहा के अंदर, गुहा में रक्त आ जाता है। क्या है? हृदयावरणी गुहा से किस में आ जाता है रक्त? हृदय गुहा में आ जाता है, ठीक है। फिर क्या होगा? ये फिर से क्या होगा? इनमें क्या होगा? संकुचन होगा। क्या होगा? संकुचन होगा। तो क्या होगा? ओस्टिया बंद हो जाएगी। संकुचन से ओस्टिया बंद हो जाएगी।
क्या हो जाएँगी? संकुचन होगा। क्या होगा? संकुचन होते ही क्या होगी? ओस्टिया वापस से क्या हो जाएगी? बंद हो जाएगी। और फिर क्या होगा? रक्त पर क्या पड़ेगा? दबाव पड़ेगा, जिसके कारण क्या है? हृदय गुहा में भरा रक्त किसमें जाएगा? धमनियों के माध्यम से। ठीक है, ओस्टिया बंद हो गई। अब क्या पड़ेगा? दबाव। दबाव से रक्त धमनियों में जाएगा। कहां पर जाएगा? दबाव पड़ते ही रक्त किसके अंदर चला जाएगा? धमनियों में चला जाएगा। संकुचन हुआ, पहले संकुचन हुआ, ओस्टिया खुली, फिर क्या हुआ? संकुचन होते ही क्या होगा? क्या हो गया? ओस्टिया बंद हो गई। फिर क्या हुआ? प्रेशर पड़ा। ठीक है, प्रेशर पड़ते ही क्या हो जाएगा? ये धमनियों के माध्यम से शरीर के क्या है, विभिन्न भागों में, विभिन्न भागों में रक्त भेज दिया जाता है, भेज दिया जाता है। रक्त क्या है? विभिन्न भागों में भेज दिया जाता है। ठीक है, रक्त क्या है? विभिन्न भागों में भेज दिया जाता है। ठीक है, अब इसके बाद में क्या होगा? ये धमनियां क्या है? आंतरांगों में खुल जाती हैं। किस में खुल जाती हैं? आंतरांगों में खुल जाती हैं। ठीक है, किस में खुल जाती हैं? आंतरांगों में खुल जाती हैं। ठीक है, तो अपन देखते हैं इस, इसका डायग्राम के थ्रू ही देख लेते हैं अपन किसका प्रोसेस क्या-क्या होता है। ठीक है, सबसे पहले अपन ने बात करी हृदयावरणी गुहा। क्या करी, किसकी बात करी? हृदयावरणी गुहा की बात करी। फिर इसके बाद में क्या हो गया? ओस्टिया खुल गई। क्या हो गई? ओस्टिया खुल गई। ओस्टिया खुलते ही फिर क्या होगा? ब्लड किस में आ गया? हृदय में आ गया। क्या आ गया? हृदय में आ गया। ठीक है, इसके बाद में ये किस में गया? धमनियों में गया। ठीक है, इसके बाद में धमनियों के माध्यम से किस में गया? ये आंतरांग में गया। ठीक है, किस में गया? आंतरांग में गया। ठीक है, और फिर आंतरांग से किस में चला गया? रुधिर कोटर में।
देखा था ना कल अपन ने, किसमें चला गया? रुधिर कोटर के अंदर। फिर ये यहाँ से क्या होगा, जो अपन ने देखे थे कोटर कितने थे, पांच प्रकार के थे। पार्श्व था, पृष्ठ था, क्या था? पार्श्व था, पृष्ठ था, ठीक है। और फिर इसके बाद में किसमें चला जाएगा? अधर कोटर के अंदर। इसके अंदर चला जाएगा, अधर कोटर के अंदर चला जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद में ये किसमें चला जाएगा? पुस्तक फेफड़ों में। इसमें चला जाएगा, पुस्तक फेफड़ों में चला जाएगा, ठीक है। अब पुस्तक फेफड़ों से किसमें गया ये? फुफ्फुस शिराओं में। क्या गया? फुफ्फुस शिराओं में। किसमें गया? फुफ्फुस शिराओं में गया, ठीक है। फिर इसके बाद में वापस से ब्लड क्या होगा, इस हृदयावरणी गुहा के अंदर चला जाएगा। तो ये टोटली क्या हो गया, प्रेशर की बात करी। सबसे पहले परिसंचरण का मार्ग देखा अपन ने, लचीले स्नायु होते हैं, ठीक है। इनमें संकुचन के कारण हृदय की गुहा में क्या हो जाता है, रक्त भर जाता है। क्या हो जाता है? रक्त भर जाता है, ठीक है। फिर उसके बाद में क्या होगा, ओस्टिया खुल जाएंगी। क्या हो जाएंगी? ओस्टिया खुल जाएंगी। रक्त हृदयावरणी गुहा में, गुहा में रक्त आ जाता है। हृदयावरणी गुहा से क्या हो जाता है, इसमें आ जाता है, ठीक है। फिर धमनियों के माध्यम से आंतरांग, आंतरांग से होता हुआ ये कहाँ पर जाएगा, कोटर में। किसमें जाएगा? कोटर में। और वहाँ से अलग अलग प्रकार के कोटरों में क्या हो जाएगा, ये डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से क्या होता है, स्कॉर्पियन के अंदर क्या होता है, ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम चलता रहता है, ठीक है। संकुचन हुआ पहले, तब तो क्या हुई, ओस्टिया खुल गई। क्या हो गई? <laughs> ओस्टिया खुल गई। क्या हो गई? ओस्टिया खुल गई। उसके बाद में क्या हो गया, ओस्टिया वापस से बंद हो गई, जिसकी वजह से क्या हुआ, प्रेशर पड़ा, और प्रेशर पड़ते ही क्या हो गया, दबाव पड़ा, ठीक है, ब्लड हुआ, जिसके कारण रक्त धमनियों में जाएगा और विभिन्न भागों में क्या हो जाता है, रक्त भेज दिया जाता है। क्या हो जाता है, विभिन्न भागों में भेज दिया जाता है। फिर इसके बाद में कहाँ पर आता है, रुधिर कोटर के अंदर आता है, ठीक है। तो इस तरीके से क्या होता है, अपना जो ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम है स्कॉर्पियन का, वो यहीं पे समाप्त होता है, ठीक है। एक बार फिर से रिवाइज कर दे रहा हूँ। अपन ने देखा था ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम के अंदर सबसे पहले देखा था हृदय। क्या देखा था? हृदय। दूसरा क्या देखा था? हृदय आवरण। क्या देखा था? हृदय आवरण देखा था, ठीक है। अपन ने धमनियां देखी थी। क्या देखी थी? धमनियां देखी थी। फिर इसके अंदर अपन ने क्या देखा था? कोटर देखा था। क्या देखा था अपन ने? कोटर देखा था, ठीक है। फिर इसके अंदर अपन ने क्या देखा था? इसकी जो फुफ्फुसीय सिराएं देखी थी।
सिराएं देखी थी, ठीक है। फिर अपन ने लास्टली क्या देखा था, इसके परिसंचरण का क्या देखा था, मार्ग देखा था कि किस तरीके से क्या होता है, यह अपने ब्लड को बॉडी के अन्य भागों में भेजता है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो इस तरीके से आज अपन ने क्या पढ़ लिया, अपना पूरा ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम को पढ़ लिया। ठीक है स्टूडेंट्स।